तुलसी विवाह एक परंपरागत हिंदू धार्मिक उत्सव है जिसमें पवित्र तुलसी पौधे की विवाह का आयोजन किया जाता है। इस उत्सव को कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि को मनाया जाता है, जो तुलसी शुक्लादि एकादशी, तुलसी शुक्ला एकादशी के रूप में भी जानी जाती है। यह उत्सव विवाह से संबंधित होने के कारण तुलसी विवाह के नाम से पुकारा जाता है। इस उत्सव में पवित्र तुलसी पौधे को भगवान विष्णु का अवतार माना जाता है और उसकी विवाह श्री कृष्ण के साथ किया जाता है। तुलसी की पूजा करने वाले लोग इस दिन तुलसी पौधे की मूर्ति को श्री कृष्ण की मूर्ति के साथ सात फेरे लेते हैं, जिनसे तुलसी के विवाह का संकेत मिलता है। साल में कुल 24 एकादशी पड़ती है, जिसमें से हर एक महीने कुल दो एकादशी होती है, जिसमें एक को, को कृष्ण पक्ष की एकादशी और दूसरी को शुक्ल पक्ष की एकादशी, जो कि कार्तिक मास में पड़ने वाली देवउठनी एकादशी को तुलसी विवाह किया जाता है। मन जाता है कि इस दिन भगवान विष्णु जी की योग निद्रा से जागते हैं और भगवान विष्णु और तुलसी जी का विवाह इसी दिन होता है और किया जाता है। इस साल यानी 2023 में तुलसी विवाह के शुभ अवसर पर अद्भुत संयोग बन रहा है। जाने कब है तुलसी विवाह। इस साल 23 नवंबर 2023 को देवउठनी एकादशी है। इसके एक दिन बाद यानी 24 नवंबर 2023 को तुलसी जी का विवाह होगा। तुलसी विवाह के बाद से ही शादी विवाह आदि के शुभ मुहूर्त शुरू हो जाते हैं। तुलसी विवाह के दिन लोग अपने घरों में तुलसी और शालिग्राम का विवाह रचाते हैं। ऐसा करने से व्यक्ति के भाग्य में वृद्धि होती है, धन धन्य की कोई कमी नहीं होती है और उसे भगवान विष्णु का आशीर्वाद प्राप्त होती है। तुलसी विवाह का शुभ मुहूर्त के बारे में जाने हैं। तुलसी विवाह के लिए इस बार अभिजीत मुहूर्त 24 नवंबर 2023 को है, जो कि शुक्रवार की सुबह ग्यारह बज के तैंतालीस मिनट मिनट से लेकर दोपहर को बारह बज के छब्बीस मिनट मिनट तक रहेगा। साथ ही तुलसी विवाह के लिए विजय मुहूर्त इस प्रकार है, जो कि 24 नवंबर 2023 को शुक्रवार की दोपहर एक बज के चौवन मिनट मिनट से लेकर दोपहर दो बज के अड़तीस मिनट मिनट तक रहेगा। इन दोनों शुभ मुहूर्त में आप भगवान शालिग्राम, जो कि विष्णु का रूप है, और माता तुलसी का विवाह रचाना बहुत ही शुभ फल देगा। तुलसी के पौधे को हिंदू धर्म में बहुत पवित्र माना जाता है। कहा जाता है कि तुलसी के पौधे में माँ लक्ष्मी और भगवान विष्णु का वास होता है, इसलिए तुलसी के पौधे की पूजा करना बहुत ही शुभ माना जाता है। तुलसी के पौधे की पूजा करने के कई तरीके हैं, लेकिन सबसे आम और खास तरीका है कि शाम के समय तुलसी के पौधे के सामने दीपक जलाएं। संभव हो तो दीपक में थोड़ी सी हल्दी डाल लें। इस उपाय से आर्थिक तंगी से छुटकारा मिलेगा। दीपक जलाने से तुलसी के पौधे को और अधिक पवित्र और शक्तिशाली माना जाता है। तुलसी के पौधे के सामने दीपक जलाते समय कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए। सबसे पहले दीपक को तुलसी के पौधे के सामने रखें। दीपक को तुलसी के पौधे के नीचे नहीं रखना चाहिए। दूसरा, दीपक को घी या तेल से जलाएं। तीसरा, दीपक को साफ कपड़े से रखें। चौथा, दीपक को जलाते समय तुलसी के पौधे को प्रणाम करें। पांचवा, दीपक जलाते समय तुलसी के पौधे के सामने भगवान विष्णु की आरती करें।
तुलसी के पौधे के सामने दीपक जलाना बहुत ही शुभ माना जाता है। ऐसा माना जाता है कि दीपक जलाने से तुलसी के पौधे को और अधिक शक्ति मिलती है और यह घर में सुख, समृद्धि और शांति लाता है। अन्य खास उपाय है कि अगर आप तुलसी पर यदि आप घी का दीपक लगा रहे हैं तो उसे लगाने से पूर्व उसमें थोड़ा सा अक्षत डालें और दिया जलाएं। इस उपाय से दरिद्रता दूर भागती है और मां लक्ष्मी प्रसन्न होती है। तुलसी के पौधे के सामने दीपक जलाते समय कुछ और भी उपाय किए जा सकते हैं। इन उपायों से तुलसी के पौधे का प्रभाव और अधिक बढ़ जाता है। तुलसी के पौधे के सामने दीपक जलाते समय तुलसी के फूल चढ़ाएं। तुलसी के पौधे के सामने दीपक जलाते समय तुलसी के बीज चढ़ाएं। तुलसी के पौधे के सामने दीपक जलाते समय तुलसी के जल से आरती करें। तुलसी के पौधे के सामने दीपक जलाना एक बहुत ही सरल उपाय है, लेकिन यह बहुत ही प्रभावी है। इस उपाय से आप अपने घर में सुख, समृद्धि और शांति और धन में वृद्धि के कुछ आसान उपाय हैं। दोस्तों, चैनल को शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें। आपको और कौन की वीडियो देखनी है कमेंट करके बताएं। तुलसी, जिसे अंग्रेजी में ओसिमुम सैंक्टम, ओशमम सैंक्टम भी कहा जाता है, ये एक प्रमुख औषधीय पौधा है जो भारतीय परंपरागत तथा आयुर्वेदिक चिकित्सा में महत्वपूर्ण स्थान है। इसे हिंदू धर्म में एक पवित्र पौधा के रूप में जाना जाता है और इसके अन्य नाम जो कि विष्णुप्रिया और सुप्रसन्ना से भी जाना जाता है। तुलसी पौधे का कोई नहीं तत्व जैसे कि पत्ते, दाने, तना और पौधों के अलग अलग भागों का आयुर्वेदिक चिकित्सा में उपयोग किया जाता है। तुलसी के कई प्रकार होते हैं, जैसे कि श्याम तुलसी, कृष्णा तुलसी, राम तुलसी, रामा तुलसी, वन तुलसी, वाइल्ड तुलसी आदि। इनमें से प्रत्येक का अपना गुणधर्म होता है और उनका चिकित्सात्मक महत्व भी भिन्न भिन्न होता है। तुलसी मंत्र एक संस्कृत मंत्र है जो तुलसी के पूजन के लिए गाया जाता है। इस मंत्र को तुलसी गीता मंत्र भी कहा जाता है। तुलसी मंत्र इस प्रकार है। ओम तुलसी देवी च विद्महे विष्णुप्रिय च धीमहि तन्नो तुलसी प्रचोदयात्। तुलसी मंत्र का अर्थ है, हम तुलसी देवी को जानते हैं जो विष्णु की प्रिय है और हम उनका ध्यान करते हैं ताकि तुलसी हमें प्रकाशित कर सके। तुलसी मंत्र तुलसी के पूजन के लिए एक महत्वपूर्ण मंत्र है। यह मंत्र तुलसी के गुणों को प्रेरित करता है और तुलसी से प्रशंसा और आशीर्वाद माँगता है। तुलसी मंत्र का जप करने से तुलसी के पूजन का फल बहुत अधिक होता है। तुलसी मंत्र का जप करने के लिए निम्नलिखित विधि का पालन करें। एक साफ और समतल स्थान पर बैठ जाएं। अपने सामने एक तुलसी का पौधा रखें। अपने हाथों को जोड़ें और अपने सामने रखें। अपनी आंखें बंद करें और शांत हो जाएं। तुलसी मंत्र का जाप करें। मंत्र का जाप करते समय अपने मन को तुलसी के पौधे पर केंद्रित रखें।
मंत्र का जाप कम से कम 108 बार करें। मंत्र का जाप करने के बाद अपने हाथों को जोड़ें और प्रार्थना करें। तुलसी मंत्र का जप करने से आपको शांति, समृद्धि और आशीर्वाद प्राप्त होगा। आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को लिखें, शेयर एंड सब्सक्राइब करना न भूलें और आप आगे और कौन सा वीडियो देखना चाहोगे कमेंट सेक्शन में बताएं ताकि आने वाली वीडियो हम उस पर बनाएंगे।